कि नमस्कार साथियों स्वागताब सभी का मारे यूट्यूब जनल में आज के वीडियो में बात करेने वाले हैं साला दर्बन पर छातरवरती परभारी का जैन किस परकार से करें वर्क इन्चार्ज मेपिंग कैसे करें और मेपिंग करने के बाद इन्चार्ज है वो लोगिन कैसे करें तो ये तीनों के तीनों बाते हम आज के वीडियो में करने वाले हैं ये कारिये हम करेंगे सतर दौजार बाईश तेश के लिए चूंकि साथियो अब इसकोलर्शिप के फोरम है वो भी सुरू होने वाले हैं तो इसकोलर्शिप का जो चार्ज है वो हम अलग-लग शिक्षक को देंगे एक ही कई को नहीं दे सकते इसलिए इसकी मेपिंग है वो हमको ऊंलाइन करनी है तो इसके लिए हम परी मेर्टिक और पॉिस्ट मेर्टिक जो इन्चार्ज है दोनों के बारे में यहां आज जो online process है उसके बारे में समझेंगे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं साल अधरबन पर login process की तो वो सभी आपको करनी आए तो login process की बात करें तो यहां पर जो login process है वो हम कर लेंगे उसके बाद में हमको कुछ option दिखाई देंगे यहां हमको जो कारमिक option है उस पे click कर देना है कारमिक option पे click करने के पश्चार्थ यहां पर देगे हमारे सामने इतने option open होंगे तो यहां पर जो work in charge mapping है चौथी नमबर का उस पे हम click कर लेंगे वर्क इंचार्ज मेपिंग पर किलिक करने के पश्चाहत कुछ इस परकार का इंटरफेस हमारे सामने आएगा तो इसमें हम जो ड्रोपडाउन मीनू है उससे सबसे पहले रॉल सेलेक्ट करेंगे और रॉल सेलेक्ट करने के बाद में इंचार्ज सेलेक्ट करेंगे द्यान हम को यहां रखना है कि कोई भी करमचारी जिसको परबार सौपा गया है उसे सौपे गए मोडूल या योजना पर काम करना जारे रखने के लिए उसका स्टाफ विंडो पर पंजी करते होना जरूरी है तो यह तो नॉर्मल शी बात है क्योंकि सभी साथी है वो इस्टाफ विंडो पर पंजी करते हैं सभी का कार यह पहले से चला आ रहा है इसलिए सबसे पहले तो जो रोल है उसमें हम प्रिमेट्रिक इन्चार्ज है वो सेलेक्ट करेंगे प्रिमेट्रिक इन्चार्ज सेलेक्ट करने के बाद में सेलेक्ट इन्चार्ज जो ड्रोप डाउन मीनो यहां आप देख पा रहे हैं कि इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे तो सभी स्टाफ साथी है उनका नाम ओपन हो जाएगा उनमें हम जिसको भी करना चाहें परवार देना चाहें उसको एड करें और साथ में ही जो हमारे नीचे एड का बटन है उसको दबाएं तो वो साथी add हो जाएंगे उसी परबार के लिए उसके बाद में देखते हैं कि जो post matrix चातरवर्ती है उसके लिए in charge तो वो ही process करनी है post matrix हमको select कर लेनी है और in charge हमको यहाँ से select करके drop down इमीनों से और उसको add कर देना है add करने के पश्चाद वो add हो जाएंगे एक बात हम आपको यहाँ और पता दे कि जैसे मालो पहले हमने किसी को परबार in charge बना रखा था और अब हम किसी दूसरे को in charge मना रहे हैं तो वो ही process करेंगे और वो process करने के बाद में जो पहले in charge बनाया था वो तो deactivate mode में आ जाएंगे और नया in charge जो बनाया है वो activate mode में automatic आ जाएंगे सर्त वो यह कि जो कार्मिक है वो staff window बर पंजिकरते होने चाहिए उसके बाद में बात करते हैं कि साथियों को हमने in charge बना दिया है अब in charge साथी scholarship जो portal है उस पे login कैसे करेंगे तो उसके लिए हमको school login पे नहीं जाना है simple सा हमको type करना है staff जो हमारा सालादरपन है वो type करना है सालादरपन पे जो नीचे वहुत सारे टेम scroll करते मिलेंगे आपको तो उसमें जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं डी एलेड है scholarship राजश्री है शाला समाध है कक्सा आठ वोर्ड फारम है internship है तो यह सारे के सारे आपको यहां मिलेंगे तो यहां हमको scholarship पे किलिक कर देना है scholarship पे जैसे ही किलिक करेंगे जो हमारे सामने इस परकार का इंटरफेस आएगा यहां पर जो लोगिन का बटन दे रखा है कोर्णर में आप देख पाएंगे लोगिन का बटन यहां है तो इस पर हमको किलिक कर देना है और जैसे यह हम लोगिन पे किलिक करेंगे हमको इस परकार का इंटरफेस दिखाई देगा यहां हमको दो लोगिन देखने को मिलेंगे एक तो school या office login है और दूसरा है in charge login तो यहां हमको school और office login से कोई काम नहीं है हमको केवल यहां काम है in charge login उसे तो यहां इंचार्ज लोगिन में जो साथ ऐड़ी है वो हम यहां पर देंगे एनए सी स्कूल कोड जो हमारा छे एंग का होता है वो हम यहां पर देंगे और पासवर्ड अब साथियों यहां पासवर्ड हम कुझ चें डालेंगे तो password यहां जिस भी साथी को हमने इंचार्ज बनाया है उस साथी के जो staff id के password है वो हम यहां डालेंगे और capture को डालके login कर लेंगे तो वो साथी जो scholarship portal है उस पर login हो जाएंगे साथी को यह थी सारी के सारी प्रकिरिया जो scholarship है उसके लिए इंचार्ज हम कैसे बनाए इसके बाद में बात आती है scholarship के जो forum है वो फिलब करने की तो इसके लिए हम आपको एक अलग से वीडियो बना के बताएंगे कि scholarship के pre-matric और post-matric forum है वो हम किस परकार से फिलब करें वीडियो अच्छा लगा हो तो साथियों के साथ share जरूर करें इंपोर्टेंट जानकारी है इसलिए अपने सभी groups है उसमें share करतें जिससे की अभी शिक्षक शाती है वो इंचार्ज बना पाएं मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में झाल